दोस्तों, कहा जाता है कि बुरी संगत का परिणाम भी बुरा होता है। हम लोग दोस्तों चीन को कितना समझाए थे कि Pakistan जैसे दुष्टों की संगत में रहोगे तो तुम्हारी भी दुर्दशा होगी। आज दोस्तों परिणाम देख लीजिए, चीन को 200 बिलियन डॉलर का फटका लगा है। विदेशी निवेशक चीन के मार्केट से पैसा निकाल के भाग रहे हैं। औने पौने जिस दाम पर माल बिक रहा है बेच रहे हैं, क्योंकि उन्हें चीन पर रत्ती भर भरोसा नहीं बचा है। और दोस्तों लाल चीन से पैसों के काले घने बादल ये जो उठे हैं, उसके कारण भारत पर भी मूसलाधार बारिश हुई है। 20 बिलियन डॉलर का निवेश तो भैया जी इसी साल के 6 महीनों में आया है। और दोस्तों कोरोना क्राइसिस के दौरान हम सभी ने देखा है पूरी दुनिया का झोपड़ा जलाकर चीन ने अपनी चिलम सुलगाई थी। लेकिन दोस्तों समय का पहिया घूमा है, चीन को उसके कुकर्मों की सजा मिली है। उसी 2021 की तुलना में 17% कम विदेशी निवेश चीन में रह गया है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि शुरुआत में चली थी से नो टू China पॉलिसी, फिर उसमें बदलाव आया तो वो बन गई China प्लस वन स्ट्रेटजी। लेकिन अब जो नई स्ट्रेटजी आई है उसका नाम है अवॉइड China. China को छोड़ो, बेचो, भागो। चारों तरफ से ऐसी ही बातें आ रही हैं। विदेशी निवेशक लोटा बाल्टी लेकर चीन वैसे ही छोड़कर भाग रहे हैं जैसे 2 सालों पहले America अफगानिस्तान से भागा था। और दोस्तों चीन की फजीयत तो इतनी बुरी हुई है, पहले इमर्जिंग मार्केट के बीच में इनका वजन 30% होता था, जो घट के 27% हो गया। कारण यह है कि चीन में अगर निवेश करो तो रिटर्न मुनाफा बनता ही नहीं है। तो भैया जी कई लोगों ने फंड लॉन्च किए हैं जो कि इमर्जिंग मार्केट के तो हैं लेकिन चीन में निवेश नहीं करते। देख लीजिए आप, कई इमर्जिंग मार्केट के इंडेक्सेस क्लासेस ने तो चीन को दूध में पड़ी हुई मक्खी की तरह निकाल फेंका है। और दोस्तों अगर Share Market की बात छोड़ भी दें तो चीन के सरकारी बॉन्ड मार्केट से 26 बिलियन डॉलर पैसा निकला है। सोचिए आप, यदि निवेशक सरकारी बॉन्डों को औने पौने दाम पर बेचें तो सरकार की साख कितनी गिर गई है, इसका अंदाजा लग जाता है। और दोस्तों सांप बिच्छू खाने वाले चीनियों की यह दुर्दशा कब हो रही है, जबकि पूरी दुनिया में ब्याज दरें बढ़ाई जा रही हैं और चीन काट रहा है। मार्केट में इन्होंने पैसे की बाढ़ ला दी है, फिर भी किसी को चीन की ग्रोथ स्टोरी पर भरोसा नहीं है। चीन की जो मुद्रा है वो 16 सालों के न्यूनतम स्तर पर खड़ी हुई है। चीन के राजा की औकात और उनकी मुद्रा की वैल्यू दोनों एक साथ डूब रही हैं। दोस्तों, जबकि चीन के लिए चौतरफा बुरी खबर आ रही है, साथ में इनका सदाबहार दोस्त ही इनका सदाबहार दुश्मन बन गया है। इसलिए दोस्तों, चीन की आज जो बुरी हालत हो रही है, इससे हम सभी के मन में रत्ती भर सांत्वना का भाव पैदा नहीं होता है। आज इनको इनके दुष्कर्मों की सजा मिल रही है। ऊपर वाले के घर में देर है, अंधेर नहीं। ये बात पूरी तरह से सिद्ध होती है चीन के केस। दोस्तों, पिछले सैकड़ों सालों में पहले मुगल, फिर मिशनरी और अब लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम का हमारे खिलाफ हमला चल रहा है, जिसमें दिखाया जाता है कि हिंदू लोग तो भैया जी दकियानूसी पूजा पाठ में, कर्म कांड में लगे रहते हैं, इनका साइंस से, विज्ञान से कुछ लेना देना नहीं है। जबकि दोस्तों, ये वास्तविक सच्चाई है कि ज्ञान के स्वरूप गणपति महाराज की हम सबसे पहले पूजा करते हैं। साथ में आंकड़ों के माध्यम से महालक्ष्मी जी हम सभी को साक्षात और सजीव रूप में मार्गदर्शन देती हैं। आज ये जो अमेरिकी लोग हमें डेटा साइंस की बात समझाते हैं, वो हम भारतीय सदियों से करते आ रहे हैं। डेटा के माध्यम से महालक्ष्मी जी ने हम सभी का मार्गदर्शन हमेशा से किया है। इसलिए दोस्तों, आंकड़ों के माध्यम से महालक्ष्मी जी का आदेश पढ़ने की कला सीख लीजिए। और दोस्तों, यदि हम नहीं सीखेंगे तो लेफ्ट लिबरल और कम्युनिस्ट हमेशा हमें गालियां देते रहेंगे कि ये लोग तो भैया अंधभक्त हैं, दकियानूसी हैं, पाखंडी हैं और तंत्र मंत्र में विश्वास करते हैं। इसलिए दोस्तों, आप में से जो हमारे विद्यार्थी हैं वो आगामी 22 सितंबर से 6 अक्टूबर के बीच महालक्ष्मी व्रत के दौरान अपने अपने कोर्सेज का अध्ययन पूरा कीजिए।